खुला आस्मान, सुन्दर वादियां, पत्थरों के बीच वहता पाईएं, प्रकर्ती की गोद में छिपे जड़नें, खूप सूरस सन्राइज, संसेट्स, और धेर सारे चीड के पेड़, हाँ, मैं पहाडों की बात कर रही हूँ, मैं उन खुश नसीब लोगों में से हूँ, जिनोंने पहाडों को बहुत ही करीब से जाना है, लोग कहते हैं पहाडों में सुकून हैं, जो नजारे पहाडों में देखने को मिलते हैं, वो आपको कुछ अलग ही ऐसास देते हैं, और ये मैंने तब महसूस किया जब मैं इस गाउं में आई हलो एवरिवन मेरा नाम अनुरादा है और इस वीडियो सीरीज के थूँ आपके साथ मेरे कुछ एक्सपिरियंसे शेयर करूँगी वैसे स्टोरी शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूँ कि इस गाउं में मैंने और मुस्ट छै महीने बिताए हैं और यहां रहकर मैंने ये जाना कि असली पहाड और पहाडी लाइफ क्या होती है तो अपनी बोरिंग लाइफ को टाटा सब्सक्राइब बोलकर हमने अपनी जर्णी की शुरूत 18 अपरेंसे की थी एक नॉन पहाड़ी जब पहाड़ों पर आता है वह भी गाउं के पहाड़ों पर तो चोट लगना तो कंपलसरी है तो गिरने पढ़ने के साथ ही मेरी एंट्री गाउं में होती है गाउं में आते ह अब गाउं की बात करते हैं पूरा गाउं चारों तरफ से पहाड़ी से गिरा हुआ है ऐसा लगता है मानों पहाड़ी की गोद में ही बसा हरे भरे पहाड़ों पर बसे घर पहाड़ों की सुन्दर्था को और बढ़ा देते हैं सुन्दर नजारों का आनन्द लेते हुए हम घर पहुचे और सफर की धकान तो पहाड़ों को देखकर ही खतम हो गई थी और ये है उत्राखंड के गाउं के घर की एक छलब शाम होने पर हम पहाड़ों पर घास काटने के लिए गए थी वैसे मैंने घास तो नहीं काटी लेकिन पहाड़ों का आनन्द जरूर लिया था यहां दिन में पहाड़ जितने खुबसूरत लगते हैं रात में आसमान उतना ही चमकदार होता है पहाड़ों पर आसमान देखकर मैंने ये महसूस किया कि हम सब एक ही आसमान के नीचे रहते हुए भी अलग-अलग आसमान देखते हैं चूले पर बनी गरम-गरम रोटियां खाने के बाद और तारों से भरे आसमान को देखकर मुझे जो खुशी मिली थी वो शायद ही कभी मिली हो तो कुछ ऐसा था मेरा पहला दिन उत्राखंट के गाउं में यहाँ पर मैंने जितनी हर्याली और नीचर की जितनी खुप सूर्ती देखी है वो शायद ही मैंने अपनी पूरी लाइफ में कभी देखी होगी इसी नोट के साथ वीडियो समाप्त करते हैं बाइबाइब